चूचू दीबी, सुनो कहानिया नन्णा चाचा अपनी लिखावट को लेकर हमेशा परिशान रहता उसे लगता था कि लिखना बहुत कठिन है वो हमेशा बहाने बनाता, जब भी उसे कुछ लिखना होता चाचा, मैं तुम्हारे लिए कुछ पेंसिल्स लाई हूँ क्यों न तुम कुछ अक्षर लिखकर देखो इनसे नहीं मा, लिखना बहुत मुश्किल है मैं फिर कभी कोशिश करूँगा अभी मैं खेल रहा हूँ चाचा की मा जानती थी कि ये बहुत जरूरी है चाचा के लिए कि वो कुछ लिखना सीख ले चाचा हमेशा कोई न कोई बहाना बना दिता है जब भी मैं लिखने को कहती हूँ हम्, हमें कुछ करना चाहिए चाचा को ये दिखाने के लिए कि कैसे लिखना आसान है और मज़िदार भी चाचा के माता पिता मिस डॉर्थी से मिल ले गए वो चाचा की पसंदीदा टीचर थी मिस डॉर्थी, चाचा मानता है कि लिखना बहुत मुश्किल काम है वो हमेशा कोई न कोई बहाना बना दिता है जब भी मैं उसे कुछ लिखने को कहती हूँ चिंता मत कीजिए, हम चाचा के लिखना मज़ेदार बना देंगे फिर उसके बाद उस दिन मिस डॉर्थी चाचा की कक्षा में गई बच्चों, ये बताओ हमारी कितनी उंगलिया है चाचा, क्या तुम बताओगे? हमारी दस उंगलिया है मिस डॉर्थी, पांच-पांच दोनों हाथों में तुमने सही कहा चाचा पर क्या तुम्हे पता है कि हमारी उंगलिया कितनी मजबूत है? इनसे तुम बहुत कुछ कर सकते हो और इसलिए हम ये नहें और बलवान बनाना चाहिए तो फिर चलो चाचा, मुझे तुम्हे कुछ दिखाना है मिस डॉर्थी ने चाचा को दिखाया कि उंगलियों से कैसे पेंट कर सकते हैं अपनी उंगली को रंग में डुबो अब उसे कागस पे रखकर चलाओ बहुत अच्छे अब फिर से अपनी उंगली को रंग में डुबो और लिखो ए ये तो मज़ेदार है चाचा को अपना नाम रंग से लिखकर खोब मज़ा आया फिर मिस डौर्थी चाचा को मिट्टी के धेर के पास ले गई उन्होंने उसे दिखाया कि कैसे वो मिट्टी में अक्षर लिख सकता है चलो आओ चाचा अब हम मिट्टी में अक्षर लिखते हैं आओ ग्रायाओ चे ड्राया आ、 बढते हैं ए〜 अब हुआँ जेका में आओे बो Olympics में अबुआ झालो भॉआँ तरर सा जाँ़सonne के लाम वाँ, ये मज़ेदार है मिस डॉर्थी ने चाचा को चीका के साथ एक नया खेल भी खिलाया चाचा, अब तुम्हें चीका की पीट पे अपनी उंगली से कोई अक्षर लिखना है फिर चीका सूच कर बताएगा की वो कौन सा अक्षर है ठीक है मिस डॉर्थी चीका, बताओ, ये कौन सा अक्षर है तुम्हें एस लिखा है चाचा मिस डॉर्थी ने चाचा को ये भी दिखाया कि किस तरह वो हवा में अक्षर लिख सकता है और पानी में भी चलो आओ चाचा अब हम हवा और पानी में लिखते हैं फिर मिस डॉर्थी ने चाचा को बीजों की मदद से बड़े बड़े अक्षर लिखने को कहा चलो आओ चाचा अब अक्षरों के उपर से कूदो अब जब चाचा ने अलग-अलग तरीकों से अक्षर लिखना सीख लिया था उसकी उंगलिया और भी मजबूत हो गई जसकी पुआ उपर से बड़े ने चाचा को बड़ा से बड़े दो सिक्सेस अब उसे अक्षर और भी अच्छे लगने लगे थे एई बी और फिर मिस डॉर्थी ने चाचा को एक कलर्ट पेंसिल्स का डबा दिया चाचा अपना पसंदीदा रंग उठाओ और उस रंग से किताब में कुछ अक्षर लिखो ठीक है मिस जॉर्थी चाचा ने एक चमकदार नीली पेंसिल चुनी और कुछ अक्षर लिखने शुरू कर दिये उसे आश्चर हुआ कि लिखना भी इतना मज़िदार हो सकता है वहाँ मिस जॉर्थी लिखना मज़िदार है और ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है असल में मुझे लगता है ये बहुत आसान है उस दिन जब चाचा अपने घर गया तो उसके पास अपने माता पिता को दिखाने के लिए कुछ था मा, पिता जी, देखिए, मैंने इस कागस पर आप दोनों के नाम लिखे है शाबाश चाचा हमें तुम पर बहुत नाज है इसके बाद चाचा को लिखने में मज़ा आने लगा और उसने अपनी किताब में बहुत से अक्षर और शब्द लिखे लिखना मज़ेदार और आसान है, बिलकुल ऐसा जैसे हम याद करते हैं A, B और C अब मुझे लिखने में कभी भी कोई परिशानी नहीं होगी ची का एक अच्छा बच्चा था, पर वो बहुत आलसी था खास कर तब जब उससे अपना होमवग करना हो ओ, ये होमवग कितना बोरिंग है पहले मैं खेल लेता हूँ, फिर अपना होमवग करूंगा ची का हमीशा ही ऐसे बहाने बनाता जब उसकी मा उसे अपना होमवग करने को कहती ची का, प्लीज अपना होमवग कर लो बस तुम्हारी कुछी सवाल तो रह गए है मैं बाद में करूंगा मा अभी मैं बहुत ठक गया हूँ ची का जूठी कहानिया भी बनाता था जब उसकी टीचर उसे होमवग दिखाने के बारे में पूछती ची का, चलो अपना होमवग दिखाओ उसे मेरा डॉगी खा गया मिस जॉरथी ची का की मा एक दिन मिस जॉरथी से मिलने आई वो ची का की मन पसंद टीचर थी ची का अपना होमवग कभी नहीं करता मिस जॉरथी चाहे मैं उसे कितनी बार क्यों ना कहूँ मेरे पास एक तरकीब है हमको चैसा करेंगे जिससे आज के बाद ची का हमेशा अपना होमवग करेगा मिस डॉर्थी ने उस दिन बच्चों को होमवक दिया सुनो बच्चों, आप सब अपना होमवक आज ही पूरा कर लेना ये बहुत जरूरी है मैं उसे कल चेक करूँगी जी मिस डॉर्थी पर मिस डॉर्थी के याद दिलाने के बावजूद, जीका ने उस दिन अपना होमवक नहीं किया अगले दिन, मिस डॉर्थी ने क्लास में एक घोशना की बच्चों, तुम्हारे लिए एक सर्प्राइज है हमारे प्रिंसिपल ने स्कूल के बगीचे में आप सभी को बुलाया है स्कूल के बगीचे में? हाँ, वहाँ तुम सब बागवानी करना सीखोगे तुम सब को मिलेगी हास, टूपी और रॉजार और असली बागवानी करने का मौका भी हुरे! सारे बच्चे सुनकर खुश हुए हास कर चीका चीका बगीचे में जाने को बेताब था क्यूंकि बागवानी करना उसके मन पसंद कामों में से एक था हम बगीचे में कितने बज़े जाएंगे मिस डॉरिथी? जैसे ही मैं सब का होमवर्ट चेक कर लूँगी प्रिंसिपल ने कहा है कि वो बगीचे में उनहीं बच्चों को आने देंगी जिन बच्चों ने अपना होमवर्ट पूरा किया हो इसलिए बच्चों चलिए अपना-पना होमवर्ट दिखाईए चीको और दूसरे बच्चों ने मिस डॉर्थी को अपना होमवर्ट दिखाया मैंने अपना होमवर्ट कर लेया मिस डॉर्थी और मैंने भी पर चीका ने अपना होमवर्ट नहीं किया था इसलिए चीका ही वो बच्चा था जिसे बगीचे में नहीं जाने दिया गया मुझे भी बागबानी करनी है मिस डॉर्थी अगर आज तुम अपना होमवर्ट करोगे चीका तो कल हम सब बगीचे में जा सकेंगे उस शाम चीका ने अपना होमवर्ट बिना किसी के कहे पूरा कर लिया उसकी मा ने उसे एक बार भी याद नहीं दिलाया अगले दिन चीका ने तुरंथी अपना होमवर्ट मिस डॉर्थी को दिखा दिया मैंने होमवर्ट कर लिया मिस डॉर्थी बहुत बढ़िया चीका तो आज तुम भी सब के साथ बागवानी करोगे हुरे मिस डॉर्थी सब को एक बार फिर बगीचे में ले गए और इस बार चीका को एक टोपी और औजार भी मिले और उसने अपने दोस्तों के साथ बागवानी की हुरे उस दिन के बाद से चीका अपना होंवक हर रोज खुद ही कर ले था इससे मिस डॉर्थी और उसकी मा को उस पर बड़ा नास हुआ अब तो कसली के मन में लालच आ गया था अब इसने अपना बहुत सा सामान खो दिया है मुझे चोट लग गई मैनद करके जीतने में दूसरे की मदद करें